So hello everyone, my name is Prince and फिर से एक नए video में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं solvin cold syrup के बारे में, जो कि छोटे बच्चों के लिए बहुत बेहतर सिरप होती है। सो दोस्तों ये जानेंगे कि solvin cold syrup के यूज़ क्या होते हैं, इसका डोज छोटे बच्चों को किस प्रकार से दिया जाता है, इसके साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं और दोस्तों इस सिरप के मार्केट में प्राइस क्या होते हैं। सो दोस्तों टाइम वेस्ट न करते हम जानकारी को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें साल्ट क्या होता है। तो दोस्तों इसमें पैरासीटामोल 125 mg होता है और इसमें फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड जो होता है वो 5 मिलीग्राम होता है और इसमें क्लोरफेनामीन जो है 2 मिलीग्राम मिला होता है। बात करें दोस्तों हम इसके यूज़ के बारे में, तो इसका यूज़ जो है छोटे बच्चों में, जैसे कि उनको सर्दी जुकाम बार बार हो जाती है तो ऐसी कंडीशन में इसका यूज करवाया जाता है। और दोस्तों छोटे बच्चों में क्या होता है कि सर्दी जुकाम के साथ उनको फीवर भी आ जाता है, तो ऐसी कंडीशन में solvin cold बहुत बेहतर प्रोडक्ट होता है। ऐसी कंडीशन में भी यह वर्क करता है। और दोस्तों छोटे बच्चों में जब कोल्ड होता है, उनको सर्दी जुकाम होता है, तो उस समय जो है उनको खांसी भी आ रही होती है, तो खांसी के कंडीशन में भी यह काफ़ी अच्छा काम कर देती है। और दोस्तों छोटे बच्चों में क्या होता है कि उनको जो है अक्सर उनको नाक बहती ही रहती है, तो ऐसी कंडीशन में इसका यूज जो है बहुत बेहतर है। और दोस्तों छोटे बच्चों में क्या होता है कि कभी-कभी एलर्जी कंडीशन होने के कारण उनको त्वचा में खुजली जैसा होने लगता है, तो ऐसी कंडीशन में भी जो है आप solvin cold syrup का यूज करवा सकते हैं। यानी दोस्तों solvin cold syrup का मुख्य यूज जो होता है वो छोटे बच्चों में सर्दी जुकाम बुखार के दौरान करवाया जाता है, या फिर छोटे बच्चों के नॉर्मली जब खांसी आती है तो भी इसका प्रयोग करवाया जाता है। या फिर दोस्तों छोटे बच्चों में कभी-कभी क्या होता है कि जब उन्हें कोल्ड होता है, सर्दी जुकाम बुखार होता है, तो ऐसी कंडीशन में उनके त्वचा में नॉर्मली खुजली जैसे होने लगती है, थोड़ा एलर्जिक कंडीशन जैसा होने लगता है, तो ऐसी कंडीशन में भी जो है आप solvin cold syrup का यूज करवा सकते हैं। बात करें दोस्तों हम इसके डोज के बारे में, तो इसका डोज जो है वो बच्चे के बॉडी वेट पर निर्भर करता है, तो इसका डोज देने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन जरूर लेना होता है। बात करें दोस्तों हम इस सिरप के साइड इफेक्ट के बारे में, तो इसके कुछ नॉर्मली साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे कि बार बार वोमिट हो जाना या फिर जो है मतलब से ज़्यादा फीवर आ जाना, ये जो है इसके नॉर्मली साइड इफेक्ट होते हैं, लेकिन ऐसे साइड इफेक्ट बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। सो गाइज I hope ये video आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यदि फिर भी आपके मन में कोई कंफ्यूजन है, कोई सवाल है, तो बेशक आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने सवाल पूछ सकते हैं। तो फिर मिलता हूँ मैं अपने नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद एंड बाय बाय।